जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे एक asiangames के नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं भारतीय wrestling दल जो कि asiangames में जाने वाला है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम हमारा आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, भारतीय wrestling दल की अगुवाई bajrangpunia करेंगे इस बार। हालांकि एक बहुत ही बड़ा सेटबैक लगा है भारतीय टीम को, क्योंकि ओलंपिक के मेडलिस्ट रवि दहिया यहाँ पर क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं asiangames के लिए। तो जो wrestling की पुरुष टीम होगी उसकी अगुवाई करेंगे bajrangpunia. तो चलिए हम लोग नज़र डालते हैं पुरुष टीम में और कौन से रेसलर्स हमको किस कैटेगरी में देखने को मिलेंगे। तो पहले हम लोग बात करते हैं मेंस फ्री स्टाइल स्क्वाड की। तो मेंस फ्री स्टाइल स्क्वाड में सबसे पहले हमको सत्तावन के जी किलोग्राम वर्ग में हमको नजर आएंगे अमन सहरावत। साथ ही bajrangpunia हमको नजर आएंगे पैंसठ के जी किलो वर्ग में। उसके बाद हमको नजर आएंगे यश चौहत्तर के जी वर्ग में और साथ ही छियासी के जी में हमको भाग लेते हुए नजर आएंगे दीपक पुनिया। और ये दोनों ही रेसलर्स यहाँ पर मेंस फ्री स्टाइल स्क्वाड में हमको नजर आएंगे। इसके बाद मेंस फ्री स्टाइल स्क्वाड में ही हमको सत्तानवे के जी में नजर आएंगे विकी और एक सौ पच्चीस के जी में नजर आएंगे रेसलर सुमित। इसके बाद हम लोग बात करते हैं ग्रीको रोमन जो wrestling होती है उसकी। तो ग्रीको रोमन में हमको नजर आएंगे साठ के जी यानी कि साठ किलोग्राम वर्ग में ज्ञानेंद्र जो रेसलर है वो, और साथ ही सड़सठ के जी में हमको नजर आएंगे नीरज सहरावत। इसके बाद सतहत्तर किलोग्राम वर्ग में हमको नजर आएंगे रेसलर विकास और साथ ही सत्तासी किलोग्राम वर्ग में हमको नजर आएंगे रेसलर सुनील कुमार। इसके बाद ग्रीको रोमन में ही सत्तानवे किलोग्राम वर्ग में हरिंदर चीमा हमको भाग लेते हुए नजर आएंगे और साथ ही एक सौ तीस किलोग्राम जो बहुत ही हैवीवेट वर्ग है वहां पर हमको नजर आएंगे रेसलर naveen. इसके बाद अगर हम लोग बात करें वुमेन्स फ्री स्टाइल की, तो वुमेन्स फ्री स्टाइल में हमको vineshphogat लीड करती हुई नजर आएंगी जो भारतीय रेसलर दल है उसको, और साथ ही जो उनके लिए जो स्टैंड बाय रेसलर रखी गई है antimpanghal, वो भी हमको दिख सकती हैं। हालांकि वो अभी एक स्टैंड बाय प्लेयर के रूप में नजर आएंगी asiangames में। तो अगर हम लोग एक नज़र डालें वुमेन्स wrestling जो वर्ग है वहाँ पर वुमेन्स फ्री स्टाइल में हमको नज़र आएगी पचास के जी वर्ग में पूजा गहलोत और तिरपन के जी वर्ग में vineshphogat. इसके बाद सत्तावन के जी वर्ग में हमको नज़र आएगी मानसी अहलावत और बासठ के जी वर्ग में हमको नज़र आएगी भारत की स्टार रेसलर सोनम मलिक। इसके बाद अड़सठ किलोग्राम वर्ग में हमको रेसलर राधिका भाग लेती हुई नज़र आएंगी और आखिर में छिहत्तर किलोग्राम वर्ग में हमको फ्री स्टाइल में नज़र आएंगी रेसलर किरण। तो यही थी भारतीय रेसलर्स की जो दल है जो जाने वाली है asiangames में, उसकी एक लिस्ट। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। ऐसे ही और वीडियो मैं लाता रहूँगा इस चैनल पर, तो जुड़े रहिए चैनल के साथ। और चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल जो आइकन है उसको भी यहाँ पर प्रेस कर लें आप लोग, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। जय हिंद।